देख रहे हैं RealNewsharyana और आज हम उसी गांव में पहुंचे हैं जिस गांव ने 16 मई को ऐलान किया था कि किसी भी प्रकार का लॉकडाउन नहीं लगाने देंगे गांव में, सरकार की जो गाइडलाइंस हैं उसकी पालना नहीं की जाएगी। और उसी दिन से गांव के अंदर सभी दुकानें खुली हैं और जिस प्रकार से पहले गांव के अंदर प्रोग्राम होते थे उसी तरह गांव के अंदर प्रोग्राम चल रहे हैं। और आज फिर गांव में मीटिंग रखी गई है, तो आज जानेंगे किस प्रकार का गांव फैसला लेगा, क्योंकि समैन गांव जो फैसला लेता है उसे हरियाणा फॉलो करता है। क्योंकि 16 मई के बाद पूरे हरियाणा के अंदर समैन गांव ने जो फैसला लिया था, बाद ही हरियाणा के कई गांव ने फैसले लिए और गाइडलाइन का उल्लंघन किया। गाइडलाइन सरकार की थी जो वो तोड़ दी। तो आज भी गांव के जो मौजूद व्यक्ति हैं, आप देख सकते हैं पीछे बैठे हैं, मीटिंग ली गई है, तो इनसे जानेंगे कि किस प्रकार के इन्होंने आज फैसले लिए हैं। तो आइए मिलते हैं खाप प्रवक्ता सूबे सिंह समैन से। सर नमस्कार।
नमस्कार
सर, आपने आज ये जो मीटिंग रखी है, ये आज आपने क्या फैसला लिया है?
ये फैसला हमारे जो संयुक्त मोर्चा है किसान यूनियन का, उनने सब ने मिलकर पहले लिया हुआ है कि 26 तारीख को कल छः महीने पूरे हो जाएंगे इस आंदोलन को जो दिल्ली के लिए कूच किया था। तो उसके पूरे छः महीने होने पर मोदी सरकार को का जो है वो काले झंडों से जो है उसका वो किया जाएगा, उनको काले झंडे दिखाए जाएंगे, हर जगह पे दिखाए जाएंगे, ग्रामों में, शहरों में, सब जगह, धरने के ऊपर, टोलों के ऊपर, दिल्ली बॉर्डरों पर। तो ये संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान के ऊपर हमने ये जो है ना प्रोग्राम बनाया कल के लिए, उसकी मीटिंग कर रहे हैं। और कल यहाँ जो है ना समैन बस स्टैंड के ऊपर हम काले झंडे दिखाएंगे और अपने गांव के जो है ना मकानों पर काले झंडे लहराएंगे। तो उनके जो है ना काले झंडों से सरकार को ये दर्शाएंगे कि भाई आप जो है नहीं हम काला दिवस मना रहे हैं कि सरकार ने मजबूर कर दिया हमें काला दिवस मनाने के लिए। और सभी लोग जो है ना इसमें सभी जातियों के लोग कल इसके अंदर हाजिर होंगे सुबह नौ बजे। और उसके बाद जो है नहीं मोदी जी का, खट्टर जी का और दुष्यंत चौटाला का तीनों के पुतले भी यहाँ फूके जाएंगे। तो इसलिए गांव के लोगों की तैयारी है, तैयारी के लिए बैठे सारी मीटिंग। ये प्रोग्राम, इसी प्रोग्राम के लिए हम तैयारी कर रहे हैं कल के किसान यूनियन के जो संयुक्त मोर्चा उसके आह्वान के ऊपर। यहाँ पर सब सिर्फ और सिर्फ संयुक्त मोर्चा के द्वारा जारी किया हुआ ही आह्वान का जो है नहीं वो पालन किया जाता है। व्यक्तिगत तौर पे किसी की बात का पालन नहीं किया जाता, सिर्फ संयुक्त मोर्चा का पालन किया जाता है। और उसके लिए हम अपना तैयारी करे बैठे हैं। हम जो है सारा जो है जितना भी गांव है सारा कल यहाँ रोड के ऊपर आ जाएगा।
तो सूबे सिंह समैन ने बताया है कि जो संयुक्त किसान मोर्चा ऐलान करता है, कॉल करता है, उसी का पालन किया जाता है। बलवीर सिंह बल्ली हमारे साथ हैं, चेयरमैन रह चुके हैं, बड़े-बड़े फैसले लिए जाते हैं, उनका हिस्सा रहते हैं। तो उनसे जानेंगे कि अभी तक सरकार ने कोई भी किसानों की बात नहीं मानी है, क्योंकि कल छः महीने किसानों को दिल्ली में बैठे हो जाएंगे, बैठ धरना लगाया है जो दिल्ली के अंदर, उसको छः महीने हो चुके हैं। बलबीर सिंह बल्ली से जानेंगे कि सर आप बताएं, क्या सरकार कल काला दिवस मनाने से झुक पाएगी?
भाई बात ऐसी है, जैसे सूबे सिंह ने बताया, ये तो जो मोर्चा ना उसका आदेश है, ब्लैक डे मनाएंगे कल, सरकार का विरोध करेंगे और जो भी सरकार की पॉलिसी है उनको, उनके खिलाफ हम अविश्वास अपना जारी रखेंगे। बात नहीं मानने ना मानने, लेकिन हमारा तो संघर्ष जारी है। हम तो इस कौम को बचाना है, हमारी नस्लों को बचाना है, वह इन सब बातों को देखते हुए हमें ब्लैक डे मना रहे हैं। और जो भी आदेश आता है मोर्चा का, वही आदेश की यहाँ पूरे अच्छ-, अच्छे ढंग से पालना की जाती है और लोग हर बात को मानने के लिए तैयार हैं, सरकार के खिलाफ हैं, सरकार से दुखी है।
भाई सरकार ने 16 तारीख को हिसार में उल्लंघन कर दिया था। सरकार खुद लॉकडाउन लगाती है, धारा एक सौ चौवालीस लागू कर रखी थी, सरकार ने खुद ने तोड़ा है। वहाँ हजारों की संख्या में मुख्यमंत्री लेकर आया हिसार और कम से कम दस हजार कर्मचारी पुलिस के लगा रखे थे। तो हमने उल्लंघन नहीं किया, हम पालन हमारा कर रहे हैं, लेकिन दुकानदारी भी हमारी चलानी जरूरी है। अब ज़्यादा हाजिरी नहीं होती दुकानों में, तो हमारे गरीब आदमी है, दुकानदारी गरीब मजदूर है, किसान है, तो हमारा काम भी चलाना है। कोरोना से तो ऐसा है, हमें अपना पालन कर रहे हैं, बीमारी का भी ध्यान रखना है। लेकिन जो दुकाना की बात आपने करी है, दुकानदार अपने ढंग से दुकानें खोलते हैं, उसका पालन करते हैं दुकान, लेकिन जो सरकार खुद ही पालन नहीं कर रही, हम तो कर रहे हैं।
हाँ, हमने खुल के सरकार का विरोध करते हैं। हम तो पहले सोलह तारीख ने हमने विरोध करा था, सबसे पहले समैन गांव ने करा था और आगे भी करते रहेंगे हम। लेकिन जो कोरोना की वो है हमारे सैनिटाइजर वगैरह, मास्क वगैरह, वो हम पूरा पालन कर रहे हैं। लेकिन सरकार का जो भी आदेश आओगा उसके उल्टे चलेंगे हम, सरकार के साथ हम खड़े नहीं होंगे।
क्या, अ, जिस दिन आपने फैसला लिया उस दिन के बाद पुलिस प्रशासन आपके गांव में आ रहा है या आना बंद हो चुका है?
उस दिन के बाद पुलिस प्रशासन गांव में पैर भी नहीं रख सकता। जब गांव एक हो गया ना, तो पुलिस प्रशासन की क्या अहमियत है कि वो गांव में आ जाएगा।
आगे की क्या रणनीति रहेगी आपकी?
आगे यही चलता रहेगा, लॉकडाउन ओपन रखेंगे, जो भी सरकार का फैसला होगा ना उसके खिलाफ चलते रहेंगे हम। जो भी फैसले सरकार देती रहेगी उसका उल्टे चलते रहेंगे।